This is Iqbal Arfin और मैं आप सबका स्वागत करता हूँ इस यूट्यूब चैनल में। आज का हमारा लेक्चर टॉपिक है मॉडल वर्ब। फ्रेंड्स, जैसा कि हम लोग पिछले क्लास में मॉडल वर्ब के इंट्रोडक्शन के बारे में जाने थे, मॉडल वर्ब क्या है, किसे कहते हैं। आज जानेंगे कि modal verb use of can, can का प्रयोग मॉडल वर्ब में कहाँ और कैसे किस तरह से किया जाता है। तो students and my dear friends, मैं आपको बिल्कुल बेसिकली शुरुआत से लेकर चल रहा हूँ कि मॉडल वर्ब कैन का प्रयोग कहाँ से करेंगे, कैसे करेंगे। सबसे पहले हम लोग जानेंगे मॉडल वर्ब कैन का मीनिंग। तो आइए टॉपिक पे आते हैं। यहाँ use of can, इसके मीनिंग क्या है, इसके हिंदी अर्थ क्या-क्या हो सकते हैं। तो कैन का मतलब होता है सकता है, सकती है, सकते हैं। फिर आ जाइए सकता हूँ, सकते हो। ये सारे मीनिंग है कैन के। अब आप इस मीनिंग को जब समझ चुके हैं तो आप इससे सेंटेंस बनाना आपके लिए और भी आसान हो जाएगा। जैसा कि हम कुछ हिंदी सेंटेंस को, कुछ हिंदी वाक्य का उदाहरण लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं और चलते हैं कि वो जानेंगे कि कैसे उस हिंदी सेंटेंस को हम इंग्लिश में कन्वर्ट करेंगे, चेंज करेंगे। तो सबसे पहले कुछ एग्जाम्पल लिया जाता है। आइए कैन से जुड़ा हुआ कुछ एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे हिंदी में मैंने यहाँ पे अर्थ लिखा, बताया। अब आप इसी से हिंदी वाक्य बनाइए। मैं बोल सकता हूँ, आप सुन सकते हैं, वह खेल सकता है, वे लोग आ सकते हैं, तुम पढ़ सकते हो। इस तरह के वाक्य जो हैं वो उसमें हम कैन का प्रयोग करते हैं। अब आइए इसी तरह के वाक्य को कैसे आप इंग्लिश में कन्वर्ट करेंगे, उसको कैसे ट्रांसलेट करेंगे, उसके बारे में हम लोग जानें। तो सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं। एग्जांपल लेने से पहले ट्रांसलेट जब करेंगे हिंदी से इंग्लिश में तो उसके लिए बेसिक स्ट्रक्चर हम लोग फॉर्म करेंगे और उसी स्ट्रक्चर के आधार पे सेंटेंस को कन्वर्ट किया जाएगा। तो पहला, सबसे पहले हम लोग सब्जेक्ट रखेंगे, उसके बाद फिर मॉडल वर्ब कैन का प्रयोग करेंगे, उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी जो आपका बेसिक वर्ब होता है, पढ़ना, लिखना, खेलना, कूदना, हंसना, जाना, ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म हम लोग यूज करेंगे। ओके, उसके बाद लास्ट में ऑब्जेक्ट का प्रयोग। तो इस स्ट्रक्चर पर हम सेंटेंस को फॉर्म करेंगे। जो भी आपके हिंदी वाक्य होंगे जिसमें सकता है, सकती है, सकते हैं, सकता हो, इस तरह का वाक्य हो, ऐसे वाक्यों को आप इसी स्ट्रक्चर के आधार पे ट्रांसलेट करेंगे। तो चलिए सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं कि वह अंग्रेजी बोल सकता है। देखिए स्टूडेंट्स, ये जो मैंने एक सेंटेंस हिंदी में लिखा, वह अंग्रेजी बोल सकता है, ऐसे और भी कई तरह के सेंटेंसेस आपके माइंड में आ रहे होंगे। आप उसको ट्रांसलेट कैसे करेंगे, बहुत आसान तरीका है, बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे इसको ट्रांसलेट करेंगे। बहुत आसान है। आप ऊपर स्ट्रक्चर देख रहे हैं, बस उसी स्ट्रक्चर को फॉलो कीजिए। वह अंग्रेजी बोल सकता है, इस सेंटेंस में सबसे पहले हमें सब्जेक्ट रखना है। सब्जेक्ट किसको कहते हैं? जो काम करने वाला होता है, है ना, जिसके बारे में हम लोग बातचीत कर रहे होते हैं। तो वह अंग्रेजी बोल सकता है, इस सेंटेंस में कोई काम करने का बोध हो रहा है और वह काम कोई ना कोई कर रहा है, तो कौन कर रहा है? वह कर रहा है। तो वह को हम लोग इंग्लिश में कन्वर्ट करते हैं तो क्या हो जाएगा? वह का इंग्लिश ही हो जाएगा। और चूंकि ही इसलिए क्योंकि यहाँ सकता है दिया हुआ, अगर सकती है दिया रहता तो सी का प्रयोग करते, सकता है इसलिए हम लोग यहाँ पे ही का प्रयोग कर रहे हैं। अब ही के बाद क्या करेंगे, चूंकि सेंटेंस के अंत में, हिंदी वाक्य के अंत में सकता है दिया हुआ है, तो आपको Can का प्रयोग, मॉडल वर्ब Can का प्रयोग करना है। यहाँ पे Can लगा देंगे, ही Can. वर्ब वन यानी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करना है। इस सेंटेंस में काम, कौन सा काम हो रहा है, तो बोलने का काम हो रहा है, बोल सकता है यानी यहाँ पे बोलने का काम किया जा रहा है। तो बोलना का इंग्लिश होता है स्पीक, तो हम स्पीक का फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे, है ना, ही Can स्पीक. क्या बोल सकता है, तो अंग्रेजी, तो यहाँ पे अब रखेंगे हम लोग ऑब्जेक्ट इंग्लिश। तो ये हो गया आपका ट्रांसलेशन। बहुत आसान तरीका है, वह अंग्रेजी बोल सकता है, ही Can स्पीक इंग्लिश। इसी तरीके से आप और भी बहुत तरह के सेंटेंस बना सकते हैं, जैसे मैं दौड़ सकता हूँ, I can run, तुम बोल सकते हो, यू Can स्पीक, वह हंस सकता है, ही Can लाफ, हम लोग पढ़ सकते हैं, वी Can रीड. इस तरह से बहुत सारे सेंटेंसेस आप बहुत आसान तरीके से बिल्कुल चुटकी में आप इसे बना सकते हैं। तो आइए, ये आपने जाना कि हम ट्रांसलेट कैसे करेंगे। अब जो है मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक हिंदी वाक्य को और कई तरीके से, कई प्रकार से बनाने का। सबसे पहले ये जो मैंने सेंटेंस बनाया ही Can स्पीक, इसे अफर्मेटिव फॉर्म कहते हैं। अब आइए इसी सेंटेंस को निगेटिव में चेंज करना हो, निगेटिव फॉर्म में लाना है। निगेटिव मतलब नकारात्मक, है ना। तो आप नकारात्मक फॉर्म में जब इसे लाएंगे तो सेंटेंस को कैसे कन्वर्ट करेंगे, बहुत आसान है। सबसे पहले आपको ही का प्रयोग करना है, फिर मॉडल वर्ब Can का प्रयोग करना है, और Can के ठीक बाद चूंकि ये सेंटेंस नेगेटिव है, इसमें नहीं शब्द लगा हुआ है, तो जब नहीं शब्द लगा रहेगा तो Can के ठीक तुरंत बाद नॉट का प्रयोग करेंगे, है ना। बहुत आसान है, Can के ठीक बाद नॉट का प्रयोग करना है। फिर उसके बाद स्पीक जो वर्ब है आपका, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म वो use करना है। फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट रखना है, ही Can नॉट स्पीक, इसका अर्थ हो गया वह अंग्रेजी नहीं बोल सकता, तो ये निगेटिव फॉर्म। अब आइए इसका इंट्रोगेटिव फॉर्म।
इंट्रोगेटिव फॉर्म, इंट्रोगेटिव सेंटेंस जो होता है स्टूडेंट्स, उसमें क्या है कि आप प्रश्न करते हैं और प्रश्न करने में वाक्य इस तरह से होगा कि जो हिंदी सेंटेंस आपका यहाँ पे दिख रहा है वह अंग्रेजी बोल सकता है, बस इसी वाक्य के शुरुआत में क्या शब्द का प्रयोग करेंगे। तो जहाँ क्या शब्द लग जाता है शुरुआत में वो आपका इंट्रोगेटिव फॉर्म हो जाता है। और वैसे वाक्य के लिए आप इस सेंटेंस, मतलब जो एग्जाम्पल दिया गया उस सेंटेंस को इंट्रोगेटिव फॉर्म में कैसे चेंज करेंगे, तो वो भी बहुत आसान तरीका है। बस आपका इस सेंटेंस का जो मॉडल वर्ब है उसको पहले ले आना है, यानी Can का प्रयोग पहले करेंगे और फिर उसके बाद ही लाएंगे, यानी Can की जगह पर ही को ले आना है और ही के जगह पर Can ले आना है। जस्ट जो है ये पलट जाता है, ये पहले चला आता है। तो Can he, बाकी जैसे है speak English, can he speak English, तो इसका अर्थ क्या हो गया कि क्या वह अंग्रेजी बोल सकता है। और लास्ट में फिर चूंकि यह सेंटेंस क्वेश्चन है इसलिए क्वेश्चन मार्क देना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो ये हो गया Can he speak English, क्या वह अंग्रेजी बोल सकता है। अब आइए इसी सेंटेंस को निगेटिव फॉर्म में लेकर आते हैं। क्या वह अंग्रेजी नहीं बोल सकता है, तो उसका भी तरीका क्या है, बस सेम इसी प्रकार से use करेंगे Can, उसके बाद फिर ही का प्रयोग करेंगे और ही के ठीक तुरंत बाद नॉट लगा देना है अगर आपका इंट्रोगेटिव निगेटिव है तो। यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंस में प्रश्नवाचक वाक्य में नहीं शब्द का प्रयोग किया गया है तो आप सब्जेक्ट के ठीक तुरंत बाद नॉट का प्रयोग करेंगे, फिर उसके बाद स्पीक वर्ब का फर्स्ट फॉर्म use करेंगे, है ना, और उसके बाद फिर इंग्लिश जो ऑब्जेक्ट है आपका वो use करेंगे। और इस तरीके से ये आपका बन गया interrogative negative sentence, can he not speak English. Okay, तो ये स्टूडेंट आपने देखा कि मैंने एक सेंटेंस को चार तरीके से यहाँ पे फॉर्म किया। अब आते हैं डब्ल्यू एच फैमिली की ओर। W H family means W H word से शुरू होने वाले वर्ड सेंटेंसेस, वैसे सेंटेंसेस जो डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होते हैं जिसमें क्या, कैसे, कौन, किधर, किसको, ये सारा सेंटेंस वर्ड use होते हैं। और इस तरह के सेंटेंसेस से बना हुआ क्या, कैसे हम लोग सेंटेंस चेंज करेंगे, तो डब्ल्यू एच क्वेश्चन। देखो स्टूडेंट, इंट्रोगेटिव और डब्ल्यू एच क्वेश्चन दोनों में डिफरेंस क्या है। इंट्रोगेटिव सेंटेंस, जैसे यहाँ पे मैंने दो एग्जांपल दिया है, एक इंट्रोगेटिव और एक इंट्रोगेटिव निगेटिव। इंट्रोगेटिव सेंटेंस में मॉडल वर्ब या कोई भी एक्सिलरी वर्ब है वो पहले आता है, उसके बाद सब्जेक्ट का प्रयोग होता है। और इस सेंटेंस का हिंदी जो वाक्य होता है वो क्या शब्द से शुरू होता है, जिसका आंसर यस और नो में देते हैं। जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल है Can he speak English, तो इसका अर्थ क्या हुआ, इसका अर्थ ये हुआ कि क्या वह अंग्रेजी बोल सकता है। और जब आप इसका रिप्लाई करते हैं, जवाब देते हैं, तो यस या नो में देंगे, है ना। और अब हम लोग जब डब्ल्यू एच क्वेश्चन बनाएंगे तो उसमें यस और नो का रिप्लाई नहीं होता है, उसमें एक वाक्य, एक सेंटेंस में आपको बताना होता है कि आप क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना। तो हम उसको यस और नो में रिप्लाई नहीं कर सकते। डब्ल्यू एच क्वेश्चन, तो डब्ल्यू एच क्वेश्चन चलिए आते हैं, ही Can स्पीक इंग्लिश में डब्ल्यू एच वर्ड का प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहले आते हैं जैसे वाई, वाई का मतलब होता है क्यों, वाई लगाकर मैं स्टार्ट कर रहा हूं, तो वाई में पहले वाई लगाएंगे, उसके बाद जिस तरह से इंट्रोगेटिव सेंटेंस बनाया गया, फॉर्म किया गया, बस सेम टू सेम वही इंट्रोगेटिव सेंटेंस यहाँ ऐड कर देना, यानी मॉडल वर्ब वाई के बाद डब्ल्यू एच फैमिली के बाद आपको Can मॉडल वर्ब का प्रयोग करना है, उसके बाद सब्जेक्ट ही है ही रखना है, फिर उसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जिस तरह से यूज़ किया गया है वो यूज़ करना है, फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो ये सेंटेंस क्या बन गया, इसका अर्थ क्या, why can he speak English, इसका अर्थ हो गया वह अंग्रेजी क्यों बोलता, बोल सकता है, वह अंग्रेजी क्यों बोल सकता है। अब आप इसका जब रिप्लाई करते हैं, आंसर देते हैं, तो आप यस या नो में नहीं देंगे, कुछ रीज़न बताएंगे कि वह अंग्रेजी क्यों बोल सकता है ना। चलिए उसी तरीके से आते हैं डब्ल्यू एच फैमिली में। अब इसमें आप डब्ल्यू एच फैमिली में वाई में आप वाई की जगह पे और भी बहुत सारे डब्ल्यू एच वर्ड का प्रयोग करके how can he speak English, वह अंग्रेजी कैसे बोल सकता है, है ना, इस तरह से बहुत सारे डब्ल्यू एच वर्ड में से प्रयोग कर कर आप बना सकते हैं। अब आइए डब्ल्यू एच फॉर्म का negative form, W H question में नॉट लगा हुआ नेगेटिव फॉर्म, सेम वही प्रोसेस है, बस आपको यहाँ पे क्या करना है कि वाई Can और ही के बाद फिर नॉट का प्रयोग कर देना है। जब भी नेगेटिव फॉर्म आता है तो आप याद रखिएगा सब्जेक्ट के ठीक तुरंत बाद नॉट का प्रयोग करेंगे, फिर उसके बाद वर्ब लाएंगे। और इस तरीके से आपने देखा कि मैंने एक सेंटेंस को कई तरीके से, यानी यहाँ पे सिक्स फॉर्म में चेंज किया गया। पहला affirmative, negative, interrogative, interrogative plus negative, W H question, फिर डब्ल्यू एच नेगेटिव, ये एक सेंटेंस को छह तरीके से बनाया गया। तो आप स्टूडेंट इसे जल्द से जल्द नोट कर लें और हाँ, इसे घर पर प्रैक्टिस करें। आप और भी एग्जाम्पल लेकर, एक से ज़्यादा एग्जाम्पल, पहले आप हिंदी सेंटेंस लिख लें और उसको इस तरीके से छः फॉर्म में छः तरीके से कन्वर्ट करें ताकि आपका प्रैक्टिस अच्छा हो सके। नाउ स्टूडेंट्स, अभी आपने सीखा Can का प्रयोग और हिंदी से इंग्लिश वाक्य में ट्रांसलेट करना। अब मैं आपको बताऊंगा Can का प्रयोग कहाँ कहाँ किया जाता है, किस किस सेंस में किया जाता है। यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट लिखा है जिसको मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि आप इस सेंस में Can का प्रयोग करेंगे। सबसे पहले मैंने पॉइंट दिया है ability. Ability मीन्स योग्यता, समर्थता, और आप योग्यता के बारे में जब भी बात करेंगे, मतलब ये होता है Can का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो वैसे वाक्य में करते हैं जिस वाक्य से किसी काम को करने में कर्ता का योग्यता या समर्थता का बोध कराए, हम वैसे वाक्य में ability का यानी वैसे वाक्य में Can का प्रयोग करते हैं। और ability in present मतलब प्रेजेंट टेंस का, यानी प्रेजेंट टेंस में वो वाक्य होना चाहिए, सकता है होना चाहिए। तो प्रेजेंट टेंस के वाक्य जिससे योग्यता समर्थता का बोध होता है, कैपेसिटी का बोध होता है, वैसे वाक्य के लिए हम Can का प्रयोग करेंगे। जैसे एक एग्जांपल ले सकते हैं कि मैं दो किला, मैं दो ग्लास दूध पी सकता हूँ, तो इसमें हमारे जो है कि समर्थ होने का बोध किया जा रहा है। वह अंग्रेजी में बात कर सकता है, उसके समर्थ होने का, उसके योग्यता को दर्शा रहा है। तो ऐसे ही कुछ वाक्य में हम Can का प्रयोग करेंगे। अब जैसे ये कहा जाए कि तुम्हारे दादाजी रोज सुबह दो किलोमीटर चल सकते हैं, तो ये जो है दादाजी की समर्थता, उसकी योग्यता का बोध कराया जा रहा है, उनके समर्थ होने का बोध कराया जा रहा है। तो ऐसे वाक्य में हम Can का प्रयोग करेंगे। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं कि वह अंग्रेजी में बात कर सकता है, ही, या फिर ये कहा है कि he can <coughs> drink four glasses of milk, वह चार ग्लास दूध पी सकता है। जी, यहाँ पे बात किया जा रहा है, आमतौर पे एक गिलास दूध पीने के बाद लोग बिल्कुल ये हो जाते हैं, लेकिन यहाँ पे एक व्यक्ति, एक कर्ता के बारे में बताया जा रहा है कि वो समर्थ है कितना, चार गिलास दूध पीने के लिए। तो he can drink four glass of milk. चलिए दूसरा पॉइंट है हमारा possibility, मीन्स संभावना। देखिए स्टूडेंट, हम लोग दैनिक जीवन में बहुत सारे ऐसी बातें करते हैं जिसमें संभावना एक अनुमान लगाते हैं, वह आ सकता है, वह यह प्रश्न का जवाब दे सकता है, तुम शाम में पहुंच सकते हो। तो इस तरह का वाक्य जो है ये क्या दर्शाता है, ये दर्शा रहा है कि हम संभावना कर रहे हैं, हम एक अनुमान लगा रहे हैं। तो ऐसे वाक्य में भी हम Can का प्रयोग करेंगे और वाक्य प्रेजेंट टेंस में होना चाहिए। तो जैसे कहा जाए कि वह तुम्हारा भाई शाम में पहुंच सकता है। अब ये शाम में पहुंचने की बात हो रही है तो कहने का मतलब है मैंने कहा कि तुम्हारा भाई शाम में पहुंच सकता है, मैं अनुमान लगा रहा हूं, एक संभावना व्यक्त कर रहा हूं, ये नहीं कि मैंने कहा और वो पहुंच ही गया। और हाँ, संभावना व्यक्त करने में 90% संभावना व्यक्त किया जाता है, 90% possibility है कि हाँ लगभग लगभग वो पहुंच ही सकता है, तो वहाँ पे आप Can का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ हो जाएगा क्या example, your brother can arrive in the evening, यानी तुम्हारा भाई शाम में पहुंच सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे possibility की बात हो रही है। चलिए थर्ड पॉइंट है permission. स्टूडेंट्स, जब आप किसी से अनुमति लेते हैं, किसी से permission लेते हैं, तो वहाँ पर भी Can का प्रयोग करते हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं कि आपको सुनकर ये थोड़ा हैरानी हो रही होगी कि permission में Can का प्रयोग, हाँ बिल्कुल, आज मॉडर्न ग्रामर में permission के लिए Can का भी प्रयोग होता है। चूँकि आपको इससे पहले पता है कि permission के लिए may का प्रयोग किया जाता है, could का प्रयोग किया जाता है, माइट का प्रयोग किया जाता है, लेकिन Can का प्रयोग permission के लिए, जी हाँ, Can का भी प्रयोग permission के लिए किया जाता है। आजकल बोलचाल में, कन्वर्सेशन में इसका प्रयोग बहुत तेज़ी से हो रहा है और Can का प्रयोग हम करते हैं इनफॉर्मल वे में। मतलब ये होता है कि अगर आप फॉर्मल यानी ढंग, जो एक हमारा भावना permission लेने के क्रम में जो हमारा भाव स्पष्ट होता है, उस तरीके से अगर हम permission लें, विनम्रता पूर्वक अगर हम permission लें तो may का use करेंगे। लेकिन कुछ लोग होते क्या हैं कि फॉर्मली बात करते हैं, ऊपरी ऊपरी ऐसी बात कर जाते हैं, permission लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक दोस्त दूसरे दोस्त से permission ले रहा हूँ, क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ, उसका कहने का इंटेंशन मतलब पोलाइटली नहीं है, वो बहुत विनम्रतापूर्वक अपने मित्र से नहीं कह रहा है, वो बस यूं ही एक नाम मात्र जो है अनुमति ले रहा है, उससे permission ले रहा है। तो ऐसे सेंटेंसेस फॉर्मली जो इनफॉर्मल वे में आ जाते हैं, वैसे सेंटेंसेस में हम Can का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ एग्जांपल हो सकता है कि Can I sit beside you, क्या मैं तुम्हारे बगल में बैठ सकता हूँ, है ना, क्या मैं तुम्हारे बगल में बैठ सकता हूँ, Can I sit beside you. और चूंकि permission ले रहे हैं तो permission जब लेंगे तो वो इंट्रोगेटिव फॉर्म में हो जाएगा और इंट्रोगेटिव फॉर्म में होगा, इसलिए लास्ट में क्वेश्चन मार्क देना जरूरी है। अच्छा, इसी permission का अगर आप रिप्लाई करते हैं हाँ तुम बैठ सकते हो, तो वो भी Can के रूप में प्रयोग किया जाएगा। यस you can sit, है ना, yes you can sit beside me, आप इसका रिप्लाई कर रहे हैं तो आप वहां पर भी Can का प्रयोग करेंगे। चलिए आइए उसके बाद आते हैं request. स्टूडेंट्स, अगर आप कभी किसी से request कर रहे हैं किसी बात को लेकर, request करने में भी Can का प्रयोग किया जाता है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि request के लिए सबसे अच्छा मॉडल वर्ब could का प्रयोग किया जाता है, लेकिन कहीं-कहीं पे हम बोलचाल में और आज के कन्वर्सेशन, आजकल जो मॉडर्न English में हम जो कन्वर्सेशन करते हैं उसमें बहुत सारे लोग और अधिकतर ज़्यादातर लोग जो है Can का use करते हैं। ये भी एक इनफॉर्मल वे है, एक जो है कि मतलब पोलाइटली नहीं कह सकते हैं, इनफॉर्मल वे में इसका भी प्रयोग किया जा सकता है। तो आप कह सकते हैं जैसे कि क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, तो क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, Can I help you.
प्लीज़ लगा देंगे, क्योंकि प्लीज़ लगा देने से रिक्वेस्ट हो जाता है, ठीक है ना। Can I help you please, क्या मैं आपकी क्या मैं, सॉरी यहाँ इसका हिंदी हो जाएगा, कृपया क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, यानी प्लीज़ लग गया है तो कृपया शब्द का प्रयोग किया जाएगा और प्लीज़ शो करता है रिक्वेस्ट, है ना। तो कृपया क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ, ये इसका एग्जाम्पल हो गया। चलिए आइए अगला चलते हैं, offer. स्टूडेंट्स, जब आप किसी को offer करते हैं, मीन्स प्रस्ताव देते हैं, ख़ास तौर पे हेल्प यानी सहायता के दृष्टिकोण से, सहायता के माध्यम, यानी आप जब किसी को offer कर रहे हैं तो उसमें हेल्प होना चाहिए, हेल्प जैसा भावना प्रकट होना चाहिए। तो वैसे वाक्यों में भी आप Can का प्रयोग करेंगे। जैसे आप ये कह सकते हैं कि क्या मैं तुम्हारा थैला ले सकता हूँ, क्या मैं तुम्हारा थैला ढो सकता हूँ, मतलब आप उसको हेल्प करने की बात कर रहे हैं। यहाँ पे आप उसे offer भी कर रहे हैं, प्रस्ताव भी कर रहे हैं और साथ ही साथ उसमें हेल्प भी छुपा है। तो वैसे सेंटेंसेस में आप Can का प्रयोग करेंगे। तो Can I carry your bag, क्या मैं तुम्हारा थैला ढो सकता हूँ या ले जा सकता हूँ। कैरी मतलब ढोना या ले जाना, है ना। तो ये इसका offer मीन्स इसमें हेल्प छुपा है, ये मीनिंग हो गया। चलिए अगला आते हैं prohibition. Prohibition का मतलब होता है मनाही, यानी not allowed. आप किसी को मना कर रहे हैं, ये काम मत करो, आप वो नहीं करो, ये नहीं, ऐसे वाक्य जिसमें मना करने का बोध हो, है ना, आप उस सेंटेंस को भी, उस सेंटेंस में भी Can का प्रयोग करेंगे और Can के साथ नॉट लगाएंगे, यानी Can not का प्रयोग करेंगे और Can not का कॉन्ट्रैक्शन यानी शॉर्ट फॉर्म कांट का use करना ज़्यादा बेटर है English स्पोकन में। तो आइए हम लोग यहाँ पे जानें कि कैसे आप किसी सेंटेंस को, जैसे आप मान लिया जाए आप अपने फ्रेंड्स या किसी को कह रहे हैं तुम यहाँ नहीं बैठ सकते हो, तुम अब अंग्रेजी नहीं बोल सकते हो, तुम अब क्लास में गाना नहीं गा सकते हो। आप इन सभी वाक्यों में आप किसी न किसी को मना कर रहे हैं, तो मना करने का जब बोध होता है उसमें भी आप Can का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे एक example, Ramesh can't help you, Ramesh तुम्हारी मदद नहीं कर सकता है, यानी उसको मना करने की बात हो रही है, है ना। आप इसका और भी बहुत सारे एग्जांपल ले सकते हैं। आप पर्सनली किसी को बोलेंगे you can't sing here, तुम यहाँ गा नहीं सकते हो, आप उसको मना कर रहे हैं। चलिए अगला आता है सजेशन। सजेशन मीन्स होता है सुझाव, यानी आप किसी को सुझाव दे रहे हैं, सलाह दे रहे हैं, मशवरा कर रहे हैं, तो इसमें भी आप Can का प्रयोग करेंगे। हालांकि आप ये सोच रहे होंगे कि Can का प्रयोग सुझाव के लिए ये कैसे पॉसिबल है, होता है कभी-कभी। क्या है, जैसे सुझाव के लिए बेस्ट जो है और सबसे अच्छा मॉडल वर्ब should का प्रयोग किया जाता है, वो ज़्यादा बेटर है। लेकिन आपको मैं बता दूं मॉडल वर्ब के बहुत सारे फंक्शंस होते हैं और Can का एक और फंक्शन, एक और जो है प्रयोग use है सजेशन।
सजेशन जैसे आप किसी को सुझाव दे रहे हैं कि अगर तुम चाहते हो तो तुम अंग्रेजी बोल सकते हो, है ना, यानी यदि तुम चाहो तो अंग्रेजी बोल सकते हो, यानी आप उसको एक तरह से सुझाव दे रहे हैं कि हाँ अगर तुम्हारी इच्छा है, तुम चाहते हो तो तुम अंग्रेजी बोल सकते हो, है ना। अगर तुम्हारी इच्छा है तो तुम मेरे साथ आ सकते हो, अगर तुम्हारी, तुम चाहते हो कि मैं कुछ कह सकूं तो हाँ तुम कह सकते हो। तो ऐसे सेंटेंसेस में सुझाव देने का बोध हो रहा है। तो यहाँ पे सेंटेंसेस एक एग्जांपल ले सकते हैं कि if you want you can speak in English, अगर तुम चाहते हो तो तुम अंग्रेजी में बोल सकते हो। ये सुझाव देने की बोध बात हो रही है। अगला है General truth. General truth मतलब वैसे सत्य हो गए जो मोस्टली, यहाँ पे मैंने ब्रैकेट में लिखा भी है नॉट ऑलवेज, सच बातें, लेकिन वो हमेशा सच नहीं होती है, ज़्यादातर सच होता है। कुछ ऐसी बातें हैं जो ज़्यादातर सच होते हैं लेकिन हमेशा वो सच हो ऐसा पॉसिबल नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल ये कहा जाए कि व्यायाम करने से तुम्हारा स्वास्थ्य बेहतर हो सकता है, तो ये बात जो है व्यायाम करने से तुम्हारा स्वास्थ्य बेहतर हो सकता है, अब ये हमेशा ट्रू नहीं है, हो सकता है किसी किसी को कुछ और भी प्रॉब्लम इससे एक्सरसाइज करने से हो सकता है। तो ऐसे सेंटेंसेज जो ऑलवेज ट्रू नहीं है, है ना, वो सेंटेंसेस को आ, आप General truth के एग्जाम्पल में ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि <coughs> exercise can make your health better, means अर्थ इसका यह हो गया कि व्यायाम आपके स्वास्थ्य को बेहतर बना सकता है। ये एक मैं मतलब ये बात एक General truth हो गया और एक ऐसे सत्य बातें हो गई जो हमेशा पॉसिबल नहीं है कि हो सके। तो आपने जाना आज इतने सारे पॉइंट्स, इतने सारे यूजेस Can के प्रयोग में। अब मैं इसके आगे आपको बताऊंगा और भी कुछ स्पेशल Can से जुड़ी हुई बातें। ओके, तो आप इसे जल्द से जल्द नोट कर लें। तो स्टूडेंट्स आपने इसे नोट कर लिया। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में Can से जुड़ा हुआ और भी बहुत सारे सेंटेंसेस और साथ ही साथ स्ट्रक्चर बताऊंगा। आज के लिए इतना ही। आप इस तरह, इसी तरह वीडियो को देखते रहें, लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। इस चैनल को जो लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं सब्सक्राइब कर लें ताकि उनको इनका, हम, Can से जुड़ा हुआ और भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होता रहे। इसके लिए नोटिफिकेशन आपके वीडियो पर आए, बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you. आज के लिए इतना।